हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः इस न्यू वीडियो में, जिसमें हम जानेंगे कि जो विशेष शिक्षक के पद सृजन से संबंधित UTTAR PRADESH में उससे संबंधित बात है, जिसमें हम पूरी जानकारी इसमें प्राप्त करेंगे, जो कि प्रेषक हैं अजय कुमार सिंह, विशेष सचिव UTTAR PRADESH शासन, निदेशक दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग UTTAR PRADESH लखनऊ, जो कि लखनऊ से जारी हुआ है दिनांक 20 मई 2022 को, जिसका विषय था कि दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग के अंतर्गत कुल आठ विद्यालयों हेतु नियमित ऑब्लिक नियत ऑब्लिक आउटसोर्सिंग के कुल 262 यानी कि दो सौ बासठ पदों के सृजन के संबंध में यह सर्कुलर है, जारी हुआ है, जो पूरा नियमावली एक प्रकार से है, जिसके अंतर्गत हम पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे। आप देख सकते हैं सामने ही लिखा हुआ है, जिसमें उपर्युक्त विषयक आपके पत्र संख्या 806 इतने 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 2021-22 दिनांक 2 जुलाई 2021 के संबंध में मुझे कहने का निर्देश हुआ है कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय में दायर रिट याचिका संख्या एक सौ बत्तीस बटा दो हज़ार सोलह रजनीश पांडे व अन्य बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, ये जो नासिर संगठन है उसी के ये मुखिया हैं रजनीश सर, जो जिन्होंने सर्वोच्च न्यायालय में लड़ाई लड़ रहे हैं, सतत प्रयासरत है, उसी का नतीजा है, उसी के आधार पर ये जगे हैं। अदरवाइज इनके जगने का किसी भी तरीके का कोई सुराग नहीं मिल रहा था अभी तक। ये केवल ना सिर्फ संगठन का प्रयास है जो आज ये दिख रहा है थोड़ा बहुत कुछ भी। इसके अलावा सबसे बड़ी बात है कि जो सर्वोच्च न्यायालय के आदेशानुक्रम में आदेश भी उन्होंने दे दिया है कि दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग के अधीन जनपद मिर्जापुर एवं लखीमपुर खीरी में संचालित स्पर्श राजकीय दृष्टिबाधित बालक, ये उससे संबंधित है, बालक बालिका इंटर कॉलेज महाराजगंज आजमगढ़ बलिया में संचालित समेकित विशेष माध्यमिक विद्यालय एवं सोनभद्र कुशीनगर व गोरखपुर में संचालित संकेत मूकबधिर बालक बालिका राजकीय इंटर कॉलेज में पदों की कार्यात्मक आवश्यकता का परीक्षण किया गया। परीक्षणोपरांत पाई गई स्थिति के दृष्टिगत निम्न विवरण के अनुसार अनुसार इस आदेश के निर्गमन की तिथि या पदों को भरे जाने की तिथि जो भी बाद में हो, यानी कि अभी ये भरे जाएंगे बट अभी तिथि निर्धारित नहीं हुई है कब से शुरू होगा, दिनांक 28 दो 2023 तक की अवधि के लिए, मतलब अगर अभी से कोई भी डेट से फॉर्म भरे जाएंगे तो जो भी टीचर नियुक्त होंगे वो 28 फरवरी 2023 तक की अवधि के लिए होंगे, बशर्ते उक्त पद इससे पूर्व बिना किसी सूचना के समाप्त ना कर दिए जाएं। ऐसा नहीं है कि पद समाप्त कर दिए जाएंगे विदाउट सूचना के। उक्त पद अस्थायी रूप से, देखिए अस्थायी इसलिए क्योंकि जब 2023 तक की ही बात किया जा रहा है, अभी तो 2022 चल रहा है, अगर स्थायी होता तो फिर यहाँ बात ही नहीं होती। सृजित किए जाने की संघर्ष स्वीकृति श्री राज्यपाल एतद द्वारा प्रदान करते हैं। अब यहाँ पर ये पूरा लेखा जोखा है। ये लेखा जोखा अलग अलग है, जिनमें हमारे बहुत सारे जो दृष्टिबाधित साथी हैं उनके लिए एक एक बोलना ज़रूरी होता है, इसलिए जिसमें पदों के सृजन का विवरण निम्नवत है, जिनमें सबसे पहला है पॉइंट की स्पर्श राजकीय दृष्टिबाधित बालक बालिका इंटर कॉलेज एक मिर्जापुर, दो लखीमपुर खीरी में पठन पाठन प्रारंभ करने हेतु, यानी कि अभी क्या है कि पठन पाठन प्रारंभ वहाँ पर करना है, यानी कि जो ये जो पद हैं वो नए विद्यालय बन रहे हैं उनके लिए हैं, उनके प्रति विद्यालय आवश्यक शैक्षणिक अभी गैर शैक्षणिक पदों का विवरण है। ये ऐसा नहीं है कि पुराने विद्यालय वहाँ पर शुरुआत करनी है अभी। तो ये पूरी तरीके से अब आप देखिए, जैसे लिखा है कि शैक्षणिक पद नियमित वेतनमान में, यानी कि जो वेतन मिलेगा वो जो बीस हज़ार, बाईस हज़ार, पच्चीस हज़ार वाली कैटेगरी थी, अब वो नहीं मिलेगा। जैसे कि पहले नंबर में है प्रवक्ता, हिंदी, अंग्रेजी, नागरिक शास्त्र, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, संस्कृत, इतिहास, संगीत, गायन। इसका जो लेवल एट की सैलरी मिलेगी सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये, यानी कि forty seven thousand six hundred से one lakh fifty one thousand hundred rupees, यानी कि एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये तक। अब दूसरे नंबर में देखिए एल टी ग्रेड अध्यापक विज्ञान और गणित, ये लेवल सेवन इनको मिलेगा, इसलिए इनको चवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक मिलेगा। आ, तीसरा जो पॉइंट है सहायक अध्यापक जे टी सी, इनका लेवल सिक्स मिलेगा पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक। इसमें आ, तीन पद हैं, सबके अलग अलग हैं, जिस जिसमें प्रत्येक कक्षा के लिए एक एक पद चाहिए, ये भी बड़ी बात है। इसके बाद इसी में चौथे नंबर पर हैं सहायक अध्यापक जेटीसी संगीत लेवल सिक्स इनको सैलरी मिलेगी, जो पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक है, इसमें एक पोस्ट। और फिफ्थ नंबर में है मोबिलिटी अध्यापक। मोबिलिटी ट्रेनर खास करके जो दृष्टिबाधित विद्यार्थी होते हैं, ओरिएंटेशन एंड मोबिलिटी जो ट्रेनर होते हैं, उन, वो इसमें लिए जाएँगे। लेवल सिक्स की सैलरी मिलेगी पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक, इस इसमें एक पोस्ट है केवल। सिक्स नंबर में है कंप्यूटर प्रशिक्षक। कंप्यूटर प्रशिक्षक की बात है इसमें जिसमें लेवल सिक्स सैलरी मिलेगी, जो कि पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक है। जिसमें एक पोस्ट है। इसके अलावा सेवन नंबर में है क्रीड़ा प्रशिक्षक, योगा प्रशिक्षक। क्रीड़ा यानी कि जो खेल शिक्षक होता है, यानी कि जो गेम टीचर होता है। लेवल सिक्स सैलरी इनको भी मिलेगी पैंतीस हज़ार चार सौ से ग्यारह एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक, जो कि एक पोस्ट है इसमें भी। इसके बाद है गैर शैक्षणिक पद। वो शैक्षणिक पद थे सभी, अब हम गैर शैक्षणिक पद की बात करते हैं जो नियमित वेतन में है। ये हैं पहला है जैसे कि सहायक लाइब्रेरियन, जो लेवल लेवल फाइव के अनुसार सैलरी मिलेगी उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ तक, एक पद है इसमें। एंड दूसरा है छात्रावास वार्डन, जो लेवल फाइव मिलेगा उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ तक, इसमें एक पद है। तीसरा है कनिष्ठ सहायक, जो लेवल थ्री इनको वेतन मिलेगा इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार यानी कि sixteen sixty nine thousand one hundred rupees, इसमें भी एक पोस्ट है, यानी कि टोटल इसमें शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक मिला करके ट्वेंटी पोस्ट है। अब अगर देखते हैं हम, इसके बाद है चतुर्थ श्रेणी पब्लिक आउटसोर्सिंग के पद श्रम विभाग द्वारा न्यूनतम मजदूरी के आधार पर, जिनमें पहला है कहार, जैसे कि पानी वानी लाना पिलाना, नवीन पद नाम है, बहुउद्देशीय कर्मचारी है, ऐसा नहीं कि केवल एक काम करेंगे सब ये, जिसमें कहार, छात्रावास परिचर, प्राविधिक परिचर, केयर टेकर, ठीक है, एक अनुपात बीस में रहेंगे ये। इसके तीन पद हैं। इसके अलावा तीसरा है जैसे दफ्तरी हो गया, मतलब जैसे तदैव, मतलब जैसे जैसे हैं, एक पद इसमें है, एक चौकीदार है, एक स्वीपर है, कार्यालय, स्कूल, हॉस्टल, वो पूरा उसका साफ सफाई करेगा, इसके दो पद हैं। चपरासी के एक पद है। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि दूसरा संकेत मुख बधिर बालक बालिका राजकीय इंटर कॉलेज, जैसे कि पहला है सोनभद्र, दो कुशीनगर, तीसरा गोरखपुर में पठन पाठन प्रारंभ करने हेतु प्रति विद्यालय आवश्यक शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक पदों का विवरण है। अभी तक जो हम देख रहे थे वो दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के पठन पाठन से संबंधित था। अब हम जो देखेंगे वो श्रवण बाधित बच्चों से संबंधित है, जिनमें शैक्षणिक पद में देखते हैं तो पहले में प्रवक्ता में हिंदी, अंग्रेजी, इतिहास, नागरिक शास्त्र, जिसमें लेवल एट के अनुसार सैलरी मिलेगी सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये, जिसमें नौ पोस्ट हैं। इसके बाद अर्थशास्त्र, भूगोल, कंप्यूटर, गृह विज्ञान, कला, ये भी इसमें शामिल हैं विषय में। दूसरा में एल ग्रेड अध्यापक विज्ञान गणित, वही लेवल सेवन मिलेगा चवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार, दो पोस्ट है इसमें। तीसरा है सहायक अध्यापक, जिसमें लेवल सिक्स मिलेगा पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक, इसमें तीन पोस्ट हैं। प्रत्येक कक्षा के लिए एक एक पद होंगे इसमें। एंड इसमें सबसे बड़ी बात है सांकेतिक भाषा इंटरप्रेटर है, यानी कि जो साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर होता है इनकी भी भर्ती होगी, इनको भी लेवल सिक्स मिलेगा, यानी कि पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक एक पोस्ट इसकी है। एंड छात्रावास वार्डन जो लेवल फिफ्थ मिलेगा उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ एक पोस्ट इनकी है। इसके बाद है व्यायाम शिक्षक, जो व्यायाम जो योगा वगैरह कराएंगे, सारी चीज़ें एक्टिविटी कराएंगे, लेवल फोर्थ मिलेगा इनको, एक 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 पोस्ट है इसमें। इसके बाद है स्पीच थेरेपिस्ट भी है। स्पीच थेरेपिस्ट का जो है लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग इसको वेतन मिलेगा, इसमें भी एक ही पोस्ट है। और एट नंबर में है सहायक लाइब्रेरियन, लेवल फिफ्थ मिलेगा इनको उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ एक पोस्ट है इसमें भी। कनिष्ठ सहायक में भी एक पोस्ट है, लेवल थ्री मिलेगा इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार यानी sixty nine thousand one hundred rupees ये था। इसके अलावा चतुर्थ श्रेणी में भी सेम सेम है जैसे ऊपर था। इसके अलावा है समेकित विशेष विद्यालय की बात की जा रही है, जो कि महाराजगंज, आजमगढ़, बलिया में पठन पाठन शुरुआत करना है, तो जिसमें शैक्षणिक पद से संबंधित है, नियमित वेतनमान में है, इनका लेवल एट मिलेगा। वही हिंदी, अंग्रेजी, नागरिक शास्त्र और समाज समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, संस्कृत, संगीत, वादन, इतिहास, संगीत, गायन, ये सारी चीज़ें रहेंगे सब्जेक्ट। इसके अलावा सेकंड में है एल ग्रेड अध्यापक विज्ञान, गणित, जीव विज्ञान, कला, कृषि विज्ञान, शारीरिक शिक्षा, इस इन इनको लेवल सेवन के अकॉर्डिंग सैलरी मिलेगा चवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ। इसमें सिक्स पोस्ट है। तीसरा है विशेष अध्यापक, इसमें विशेष अध्यापक रहेंगे यानी कि जो स्पेशल एजुकेटर, दृष्टिबाधितार्थ वन, श्रवण बाधितार्थ वन, लेवल सेवन मिलेगा चवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक। इसमें दो पोस्ट हैं। इसके अलावा कंप्यूटर प्रशिक्षक मिलेगा लेवल फिफ्थ, इनको सैलरी मिलेगा और एक ही पोस्ट है। मोबिलिटी अध्यापक भी इसमें है, लेवल सिक्स सैलरी मिलेगा, एक ही पोस्ट है इसमें भी, क्योंकि दृष्टिबाधितार्थ पोस्ट है इसमें तो इसीलिए ऐसा है, क्योंकि समेकित विद्यालय है। इसके अलावा उसमें साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर भी उसमें चाहिए, लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग सैलरी मिलेगा, दो पोस्ट है वहाँ पर। इसके अलावा गैर शैक्षणिक की बात है, गैर शैक्षणिक में सहायक लाइब्रेरियन लेवल फिफ्थ सैलरी मिलेगा, एक ही इसमें पोस्ट है। एंड प्रयोगशाला सहायक जिसमें लेवल थ्री सैलरी मिलेगा और एक ही पोस्ट है। कनिष्ठ सहायक जिसमें लेवल थ्री की सैलरी मिलेगी और दो ही पोस्ट हैं इसमें। छात्रावास अधीक्षक महिला एवं पुरुष दोनों चाहिए, लेवल फिफ्थ सैलरी रहेगा, एक ही पोस्ट है, या महिला या पुरुष शायद उनमें से एक रखेंगे। या पांचवा शीघ्र पहचान इकाई जो अर्ली आइडेंटिफिकेशन यूनिट होता है उसके लिए प्रशिक्षक चाहिए, लेवल फोर्थ के अनुसार सैलरी मिलेगा उसको पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये, एक ही पोस्ट है इसमें। एंड व्यावसायिक प्रशिक्षण जो वोकेशनल ट्रेनर होता है उसके यूनिट के लिए टीचर चाहिए तो वो भी इसमें ऐड होंगे, एक ही पोस्ट है उसकी। एंड ब्रेल मुद्रण टेक्नीशियन जो होते हैं उनका लेवल फोर्थ के अकॉर्डिंग और एक ही पोस्ट है। चिकित्सक भी एक चाहिए जो एक पोस्ट है, इनका प्रतिनियुक्ति अनुबंध के आधार पर इनको सैलरी दिया जाएगा। अब चतुर्थ श्रेणी सेम सेम है कि जैसे अब सफाई कर्मी, कार्यालय, हॉस्टल, स्कूल दो पद रहेंगे, चौकीदार, दफ्तरी, कहार, ये चौकीदार के तीन पोस्ट हैं, दफ्तरी के वन, कहार के तीन, तो ये अलग अलग पोस्ट हैं। छात्र परिचय, केयर टेकर, आया, ये सब रहेंगे। इसके अलावा उक्तानुसार सृजित किए जा रहे दो सौ बासठ पदों के सृजन की सहमति निम्न शर्तों के अधीन प्रदान की जाती है। सबसे बड़ी बात है यहाँ पर शर्तें जो लिखी हुई हैं उनको हम देख लेते हैं ज़रा।
पदों का सृजन दिनांक 28 दो 2023 अथवा इसके पूर्व समाप्त न कर दिया जाए की तिथि तक के लिए अस्थायी रूप से किया जा रहा है। मतलब ये तय है कि ये केवल 28 फरवरी 2023 तक के लिए होगा। एंड पदों की निरंतरता वर्षानुवर्ष पदों की आवश्यकता एवं औचित्य का परीक्षण करते हुए निर्गत की जाएगी। बिल्कुल, पदों पर चयन की कार्यवाही संबंधित पदों हेतु निर्धारित शैक्षिक एवं अर्हताओं के अनुसार संगत नियमावली में विहित प्रावधानों के अंतर्गत निर्धारित चयन प्रक्रिया का अनुपालन सुनिश्चित करते हुए किया जाएगा। इसके अलावा प्रथम चरण में पदों का सृजन, पदों पर चयन नियुक्ति की कार्यवाही शैक्षणिक सत्र प्रारंभ होने की अनिवार्यता के साथ किया जा रहा है, क्योंकि शैक्षणिक सत्र प्रारंभ हो रहा है और वहाँ नया नई नई चीज़ें शुरुआत हो रही हैं, जिसमें फिफ्थ नंबर पर देखते हैं कि द्वितीय चरण में पदों के सृजन हेतु कार्यवाही तब की जाएगी जब पहला है इन विद्यालयों में क्षमता के सापेक्ष 50 प्रतिशत छात्र छात्राएं अध्ययनरत हों। पूर्व के विद्यालय में स्वीकृत 4080 छात्र छात्राओं की क्षमता पूर्ण रूप से संतृप्त हो जावे। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट है सिक्स की संबंधित विद्यालयों में छात्रावास के अंतर्गत मेस का संचालन तथा विद्यालय एवं छात्रावास में साफ सफाई माली के संचालन का कार्य पद सृजन के स्थान पर स्थानीय स्तर पर आउटसोर्सिंग आउटसोर्सिंग ऑफ सर्विसेज के माध्यम से निर्धारित मानकों के अनुसार किया जाए। तो ये सारी चीज़ें हैं। एंड संबंधित पदों पर चयन की कार्रवाई राज्य सरकार की वर्तमान आरक्षण नीति एवं संगत शासनादेश में विहित प्रावधानों का अनुपालन सुनिश्चित करते हुए किया जाएगा, यानी कि जो भी चीज़ें हैं। इसके अलावा संबंधित पदों पर वेतन एवं अन्य भत्ते वही देय होंगे जो समय समय पर राज्य सरकार द्वारा अनुमन्य किए जाएंगे, इसके अलावा नहीं मिलेगा। इसके अलावा है कि यह सुनिश्चित किया जाएगा कि प्रस्तावित पद भारतीय पुनर्वास परिषद के दिशा निर्देश व पंडित दीनदयाल पुनर्वास योजना की गाइडलाइन तथा अन्य अपेक्षित मानकों के अनुरूप हो। यानी कि सीधी सी बात है कि आरसीआई का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए, रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, तभी आपको इन पदों पर चयन होगा। तो जिनका दिक्कत है, रजिस्ट्रेशन नहीं है, करवा लें फटाफट। इसके अलावा उक्तानुसार सृजित किया जा सृजित किया जा रहे नियमित पदों पर भर्ती सुसंगत सेवा नियमों के अनुसार पारदर्शी रीति से की जाएगी तथा इस पर सेवायोजित होने वाले पदाधिकारियों को समय समय पर शासन द्वारा स्वीकृत महंगाई भत्ता व अन्य भत्ते जो भी अनुमन्य हो नियमानुसार देय होंगे। मतलब ये तय है कि सारी चीज़ें इनको मिलेंगी, ऐसा नहीं है कि केवल जो जो जनरल टीचर वर्किंग में हैं केवल उन्हीं को मिलेगा, सेम सेम सब मिलेगा।
तो ये सारी चीज़ें हैं वर्ष 2022-23 के लिए। जितनी भी बातें थी हमने चर्चा कर ली है। आई होप कि आप इसे समझ पाए होंगे। बाकी इस पीडीएफ को टेलीग्राम में प्रसारित कर दिया जाएगा, टेलीग्राम में भेज दिया जाएगा। आप Telegram Channel से ज़रूर जुड़िए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा, आसानी से आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी क्वेरी है, जानकारी है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक मेल भी दिया जाएगा, आप उस मेल में क्वेरी कर सकते हैं, सवाल पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।